आज की इस Video में मैं आपको बताने वाला हूं कि स्नैपचैट पे जो snapchat plus का सब्सक्रिप्शन वाला आया है नया फीचर, उसमें आपको कितने रुपीस पे करने हैं और उसमें रुपीस पे करने के बाद आपको क्या-क्या एक्स्ट्रा फीचर्स देखने के लिए मिलते हैं। तो इसी सब्सक्रिप्शन प्लान के बारे में पूरा डिटेल में बात करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मेरा अकाउंट यहाँ पे ओपन है, यहाँ पे नीचे बैनर है snapchat plus का, इस पर हम लोग क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए वन मंथ का सब्सक्रिप्शन है पहला, जिसमें कि आपको forty nine rupees per month देना है और ट्वेल्व मंथ्स का जो सब्सक्रिप्शन है वो फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ आपको पर ईयर देना पड़ेगा, ठीक है। तो इसमें आपको फिफ्टीन परसेंट का ऑफ देखने के लिए मिलेगा अगर आप वन ईयर का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो। अब इसमें हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे लिखा है exclusive experimental and pre release features, यानी कि ये फीचर्स आपको मिलेंगे। अब इसमें कौन-कौन से फीचर्स हैं उसको हम लोग देखते हैं। लर्न मोर पर क्लिक करते हैं और यहाँ पे मैं सारे फीचर्स यहाँ पे snapchat plus एक सब्सक्राइब सब्सक्रिप्शन है, एक्सपेरिमेंटल और प्री रिलीज फीचर्स आपको इसमें मिलेंगे अगर आप ये सब्सक्रिप्शन लेते हो। और यहाँ पे देखिए यहाँ पे ढेर सारे फीचर्स हैं, नियर अबाउट टेन फीचर्स हैं जो आपको मिलेंगे इसमें। तो एक एक करके मैं सारे फीचर्स के बारे में आपको बताने वाला हूँ, तो Video को आपको कंप्लीट देखना है, ठीक है। सबसे पहला फीचर जो है वो ghost trails on the map है, तो इस पर हम लोग क्लिक कर लेते हैं। अब देखिए ghost trails on the map है तो स्नैप मैप में ये कैसे काम करता है, यहाँ पे सिंपली लिखा है, मैं आपको सिंपल वर्ड्स में बता देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे देखिए एक यूज़र है, तो अगर आपका फ्रेंड कहीं भी ट्रैवल करता है या फिर कहीं भी जाता है तो आप ये देख सकते हैं कि स्नैप मैप में कि वो कहाँ कहाँ मतलब विजिट किया है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं यहाँ पे। और बाकी जो डिटेल में है अगर आप चाहते हैं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से पढ़ सकते हो, ठीक है। इसके बाद हम लोग चलते हैं अपने दूसरे फीचर की तरफ। दूसरा जो फीचर है वो बेस्ट फ्रेंड्स फॉरएवर का है, इस पर हम लोग क्लिक करते हैं और यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि snapchat plus subscription जब आप ले लेते हैं तो आप आ, किसी को भी अपने फ्रेंड लिस्ट में से बेस्ट फ्रेंड नंबर वन चूज़ कर सकते हैं, यानी कि वो आपका बेस्ट फ्रेंड बन जाएगा, ठीक है। और आप केवल एक टाइम पे एक ही लोग को बेस्ट फ्रेंड सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और ये केवल आपको दिखेगा, यानी कि ये जो पिन है वो आपको ही केवल दिखाई पड़ेगा। अब हम चलते हैं तीसरे फीचर की तरफ। तीसरा फीचर है वो है स्टोरी वॉच रीवॉच इंडिकेटर, यानी कि कोई आपकी स्टोरी को अगर बार बार देखता है, यानी कि आप जो स्टेटस अपडेट करते हैं उसको अगर बार बार देखता है तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे एग्जांपल भी दिया है, आइज जो बना हुआ है उसमें टू आइकन्स जो लिखे हुए हैं उससे ये पता चलेगा कि आपकी स्टोरी रिवॉच कितने बार हुई है, लेकिन आपको ये नहीं पता चलेगा कि किसने आपकी स्टोरी को रिवॉच किया गया है, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पे सिंपली लिखा होता है rewatch indicator doesn't show which friends rewatch your story, यानी कि हमको केवल ये दिखेगा कि कितनी बार हमारी स्टोरी रिवॉच हुई है, लेकिन ये नहीं दिखेगा कि कौन से फ्रेंड ने रिवॉच की है। तो तीसरा फीचर हो गया।
अब हम लोग चौथे फीचर के बारे में बात करते हैं जो कि है कस्टम आइकन्स थीम्स, ठीक है। तो यहाँ पे इस पर हम लोग जाते हैं। देखिए अब इसमें जब आप snapchat plus का सब्सक्रिप्शन ले लेंगे तो आप जो स्नैपचैट का ऐप आइकन होता है उसे आप सिंपली कस्टमाइज़ कर सकते हैं। यहाँ पे ढेर सारे ऐप आइकन दिए गए हैं, उसमें से जो भी आपको अच्छा लगे वो आप चूज़ कर सकते हैं। अब हम लोग नेक्स्ट फीचर की तरफ बढ़ते हैं जो कि है snapchat plus बैज, यानी कि ऐसा ब्लैक कलर का बैज आपको मिलेगा। इस पर हम लोग आगे चलते हैं। देखिए यहाँ पे आपको स्नैपचैट का प्लस बैज मिलेगा अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं, यानी कि कोई भी फ्रेंड अगर आपको सर्च करेगा तो आपके आइकन पे ऐसा प्लस का वो बैज जो है वो बना रहेगा। इससे लोगों को पता चलेगा कि आपका अकाउंट जो है वो सब्सक्रिप्शन ले चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे पूरा स्टेप दिया हुआ है कि स्नैपचैट मेंबरशिप बैज आपको कैसे मिलेगा, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। और अब हम चलते हैं नेक्स्ट फीचर की तरफ। तो यहाँ पे देखिए अब जो नेक्स्ट फीचर है वो फ्रेंड सोलर सिस्टम है, ठीक है। तो फ्रेंड सोलर सिस्टम पे हम लोग क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पे देखिए कि बेस्ट फ्रेंड्स और फ्रेंड्स बैच तो आप देख ही सकते हैं जिसके चारों तरफ गोल्ड रिंग बनी होगी, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो सोलर सिस्टम है इसमें क्या होगा कि आ, आपके जो बेस्ट फ्रेंड्स हैं वो जिसके साथ आप सबसे ज़्यादा स्नैप या फिर चैट करेंगे वो टॉप एट लोग जो हैं वो सोलर सिस्टम में जैसे एट प्लैनेट्स हैं उसी तरीके का कुछ सिस्टम यहाँ पे आपको हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आप बैच पे टैप करने के बाद आप प्लैनेट में देख सकते हैं कि जिससे आप जितनी ज़्यादा बात करेंगे वो उतना ही क्लोज़र प्लैनेट आपका होगा। तो इस तरीके से ये वाला फीचर जो है ये वर्क करेगा। ये भी फीचर काफ़ी ज़्यादा मुझे इंटरेस्टिंग लगा है। अब हम लोग नेक्स्ट फीचर की तरफ चलते हैं जो कि है स्नैपचैट फॉर वेब। अब स्नैपचैट फॉर वेब जो है ये फीचर बिल्कुल व्हाट्सएप वेब की तरह वर्क करेगा, यानी कि अब आप अगर आप अपने लैप पीसी पे काम कर रहे हैं या फिर लैपटॉप पे काम कर रहे हैं तो आपको सिंपली अपनी जो आईडी है वो व्हाट्सएप वेब के थ्रू आप स्नैपचैट की आईडी अपने लैपटॉप या फिर पीसी में भी एक्सेस कर सकते हैं, वहाँ से भी इसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये एक बहुत ज़्यादा अच्छा फीचर है मेरे हिसाब से। अब हम लोग नेक्स्ट फीचर की तरफ बढ़ते हैं जो कि है प्रायोरिटी स्टोरी रिप्लाइज। तो इस पर हम लोग जाके देखते हैं। यहाँ पे देखिए snapchat plus के सब्सक्राइबर हैं, आप रिप्लाई करते हैं किसी भी कम्युनिटी की स्टोरी पे, तो अब जो स्टोरी पे आप रिप्लाई करेंगे उसके सीन होने की और रिस्पॉन्ड होने की जो प्रायोरिटी है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। यानी कि जो भी लोग मॉडल है जैसे यहाँ पे एक उसके ऊपर आप कोई भी रिप्लाई करते हैं तो snapchat plus पे आप सब्सक्राइबर्स की रिप्लाई भी पा सकते हैं, यानी कि हाई चांस रहेगा कि आप रिप्लाई या फिर उनसे रिएक्शन पा सकते हैं। तो ये भी जो काफ़ी ज़्यादा मॉडल्स को फॉलो करते हैं या फिर इन्फ्लुएंसर्स को फॉलो करते हैं उनके लिए भी काफ़ी अच्छा फीचर होने वाला है। अब हम लोग नेक्स्ट फीचर की तरफ बढ़ते हैं जो कि पोस्ट व्यू इमोजीज़। तो पोस्ट व्यू इमोजीज़ पे हम लोग क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे देखिए आप तो disable a post view emoji, यानी कि आपको सारे स्टेप्स दिए हुए हैं कि आप पोस्ट व्यू इमोजी को कैसे क्लियर कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए tap your Snapchat plus membership card at the top, उसके बाद आपको पोस्ट व्यू इमोजी पे क्लिक करना है और select a post view emoji, ठीक है। तो यहाँ से आप डिसेबल आइकन कर सकते हैं या फिर रिमूव कर सकते हैं करंट पोस्ट व्यू इमोजी को। तो इस तरीके से आप इसे कर सकते हैं। सारे स्टेप्स यहाँ पे लिखे हुए हैं।
अब जो लास्ट फीचर है वो बिटमोजी बैकग्राउंड का है, इस पर हम लोग क्लिक करते हैं। तो बिटमोजी बैकग्राउंड से आपको समझ में आ रहा है कि जो आप बिटमोजी क्रिएट करते हैं वो कैसे वर्क करेगा, यानी कि उसका बैकग्राउंड के बारे में है। तो बैकग्राउंड आपको इसमें एक्सक्लूसिव बैकग्राउंड देखने के लिए मिलेंगे, यानी कि यहाँ पे देखिए आपको प्रोफाइल में जाना है, वहाँ से बैकग्राउंड आइकन में जाना है और वहाँ से आपको एक्सक्लूसिव बैकग्राउंड चूज़ करने का ऑप्शन मिल जाएगा, यानी कि वो केवल प्लस snapchat plus मेंबरशिप वालों के लिए ही बैकग्राउंड होगा। तो यहाँ पे देखिए कुछ बैकग्राउंड्स का एग्जाम्पल यहाँ पे दे रखा है, जैसे कि ये वाला एग्जाम्पल है और ये है बीच साइड और ये है गोल्डन वाला। तो ये सारे आपको snapchat plus पे ही आपको बिटमोजी के लिए बैकग्राउंड मिलेगा। तो इतने कुछ फीचर्स थे जो कि आपको snapchat plus subscription के साथ मिलने वाले हैं। और अगर आप सोचते हैं कि आपको ये सारे फीचर्स चाहिए तो आप इसे डेफिनेटली ले सकते हैं snapchat plus का सब्सक्रिप्शन। और अगर आपका कोई क्वेरी है या फिर कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं इंस्टेंटली रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। और उम्मीद करता हूं आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye and take care.